आज हम बताने वाले हैं dupatte ka dress kaise banate hain, जो कि हर एक घर में होता है। दुपट्टा जो कि माता एवं बहनें नहीं ओढ़ती है, वैसे घर में पड़ा रह जाता है। उसका आप घर में ड्रेस सिल करके आराम से पहन सकते हैं, जो कि सिंपल और आसान तरीका हम बताएँगे जो कि कैसे सिलते हैं। ये दुपट्टा है, देख लीजिए, हमने कटिंग कर लिया है और इसको अभी हम सिलेंगे। ये हमारा नेक बन रहा है, फ्रंट का नेक। फ्रंट नेक के बाद हम बैक नेक बनाएँगे, जो कि आगे पीछे नेक है। बना करके आराम से आप घर में ही अब सिल सकते हैं दुपट्टा का। दुपट्टा हर किसी के घर में होता है, यूज़ नहीं हो पाता है, ऐसे वेस्ट पड़ा रह जाता है, जो कि ऐसे आप कोई फेंक देते हैं, कोई इधर उधर, कोई भी यूज़ नहीं हो पाता है। जो हम बताए हैं, आप ड्रेस सिल करके उसको यूज़ कर सकते हो, घर में ड्रेस बना करके पहन सकते हैं। ये हमारा नेक बन गया। अब नेक का वो कटिंग कर लिए। अब नेक के ऊपर जो हम एक चटका लगा देंगे ताकि हमारा नेक फिनिशिंग अच्छी तरह से पलटी हो जाए और अच्छी तरीक़ा से बैठे। ये हमने कट लगा लिया है। अब इसके ऊपर हम स्टिच डाल देंगे। ये हमारा स्टिच लग गया नेक के ऊपर ताकि कैनवास बाहर ना आए। ये हमारा लग रहा है स्टिच नेक के ऊपर। दोनों तरफ आराम से स्टिच अच्छा से लगा सकते हैं आप, बढ़िया से आप फिनिशिंग से भी सिल सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। मैं इस वीडियो में पूरा कंप्लीट आपको ड्रेस सिलने के लिए बताऊंगा। ये रहा नेक बन के रेडी हो गया है। अब हम इसको फ्रंट नेक बन गया, बैक नेक बनाएंगे हम। पहले कैनवास को आप प्रेसिंग से चिपका लेना है, जितना आपका डीप है उतना आप आराम से चिपका सकते हैं। और उसके बाद दोनों चारों साइड, उस तीनों साइड फोल्ड कर सकते हैं। फोल्ड करके स्टिच लगा सकते हैं। इसको सेंटर को तोड़ लेना है ताकि हमारा नेक सेंटर में बने। ऐसे नाखून से सेंटर कर लेना आपको, ताकि हमारा नेक बीच में बने, दोनों साइड ना हो जाए।
हम्म, इस तरह नेक बैठाएँगे बीच सेंटर में, अब सिलाई लगाएँगे। ये सिलाई लगा लेंगे तीनों साइड, कैनवास के बिल्कुल बगल में सिलाई लगाना है। ये सिलाई लग रहा है मेरा, बिल्कुल अच्छी तरह से आपको सिलाई लगाना है कैनवास के बगल में, जो कि आराम से आप, ताकि नेक आराम से पलटी हो जाए। अब हम इसको कट करेंगे। ये कट हो गया नेक। अब तो इसी तरह से झटका लगाना है, नेक के ऊपर ऐसे सिलाई मारना है, जैसे मैं मार रहा हूँ सिलाई, ऐसे ही आपको नेक के ऊपर सिल लेना है। फ्रंट नेक हमने पहले बना लिया है, ये बैक नेक है। आपको जितना डीप चाहिए इसका तो थोड़ा डीप ज़्यादा है, कस्टमर जैसा ही बोलते हैं आपको ऐसा सिल सकते हैं या खुद का सिल सकते हैं, जितना आपको पहनना हो उतना सिल सकते हैं। आपको जितना डीप चाहिए बैक में फ्रंट में उतना आप रख सकते हैं, मेजरमेंट के अनुसार आप कितना डीप पहनते हैं उतना रख सकते हैं। ये हमारा बैक नेक बन के रेडी हो गया। अब हम शोल्डर अटैच करेंगे। ये हमारा शोल्डर अटैच कर लिया है। इसमें अगर ओवरलॉक अगर है घर में तो ओवरलॉक भी कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही छोड़ सकते हैं। ये हमने साइड स्टिच कर लिया, उसके बाद ओवरलॉक करके बाजू भी अटैच कर दिए, इसीलिए अब साइड स्टिच कर रहे हैं। ये देखिए, ये पूरा हमारा स्टिच साइड स्लिट वगैरह पूरा प्रोसेसिंग इसमें नहीं दिखा पाए क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबी हो जाता, लंबी वीडियो ज़्यादातर लोग देखते नहीं हैं, इसीलिए शॉर्ट कोट में दिखाया हूँ। ये पूरा शोल्डर जोड़ कर साइड लगाना, स्टिच लगा देना। अब ये स्लिट का रहे हैं, ये तो पूरी तरह से ये देखिए, अब स्लिट पर स्टिच डालेंगे और अच्छी तरह के आपको मोड़ लेना है, सीधा स्ट्रेट कट बनाना है ड्रेस। आपको जितना फ्लेयर चाहिए, विड्थ चाहिए, आप उतना रख सकते हैं, जितना आपको लेंथ चाहिए उतना रख सकते हैं।
हम स्लीट पर सिलाई मार रहे हैं। ये देखिए सिलाई लग करके मेरा तैयार हो चुका है फाइनली। अब उसके ऊपर एक और सिलाई मार देंगे। लप और पैर दोनों का, पैर का भी सिलाई आप लगा सकते हैं। सिंगल सिलाई चाहिए तो सिंगल भी रख सकते हैं, दो सिलाई चाहिए तो आपको दो सिलाई भी रख सकते हैं, जो कि पूरी तरह से आपको अच्छा बनाना है और मजबूत बनाना है। जैसा आप पहनेंगे वैसा अपने मर्जी से सिल सकते हैं। इसमें नेक्स्ट वीडियो में हम बताने वाले हैं दुपट्टे में डिजाइन भी बनाएंगे। डिजाइन डिजाइन वाला भी आपको दुपट्टे में लेकर जो है यूनिक डिजाइन बनाएंगे, जो कि घरेलू आसान तरीका से आप बना सकते हैं। उसके बारे में भी हम वीडियो बनाएंगे। ये तो सिंपल दुपट्टा था, प्रिंटेड कुछ वर्क कढ़ाई वाला बना हुआ था, इसीलिए ये देखिए मेरा फाइनली बन करके रेडी हो गया है पूरी तरीका से। ये ड्रेस अब रेडी है। इसीलिए मेरे चैनल पर पहली बार आप लोग आए हैं तो चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह का वीडियो लाते रहता हूँ। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।